Hi, welcome to hashtag simply home. आज हम बनाने जा रहे हैं gajar ka halwa, carrot sweet dish. Specially Indian homes में ये डिश सबसे फेमस होती है। इसे आप किसी भी शेप में सजा के सर्व कर सकते हैं। इंग्रेडिएंट है पकाने के लिए घी आधा कप, थोड़ा घी तलने तड़का देने के लिए 750 मिलीलीटर गर्म दूध, ग्रीन कार्डमम इलायची, वन टू क्लोव लौंग, यह ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है। फ्रेश सॉफ्ट खोया, ताज़ा मुलायम खोया ऑप्शनल है। शुगर चाहिए स्वाद अनुसार। ग्रेटेड Carrot वन के जी कद्दूकस की हुई गाजर एक किलोग्राम। कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। एक कढ़ाई में घी गरम कीजिए, उसमें ग्रेटेड गाजर डालिए। लो से मीडियम फ्लेम पे इसे पकाइए। गाजर का जो बचा हुआ जूस होगा उसे आप फेंके नहीं, या तो आप इसी में मिक्स कर दीजिए या फिर आपके घर में कोई बच्चा है या आप खुद भी वो गाजर का जूस पी सकते हैं। विंटर सीज़न में आपको ये लाल गाजर आसानी से मिल जाएगी। अभी हर दो तीन मिनट में इसको मिक्स करते रहिए। आठ से दस मिनट तक हमको कम से कम इसको मिक्स करना है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आगे भी मेरे चैनल पे होम रिलेटेड वीडियोस मिलती रहें। आगे मैं आपको बताने वाली हूँ आप इसको किस तरह से पूरा पकाएंगे, कब आपको पता चलेगा कि गाजर का हलवा पूरा तरह से पक चुका है और आगे उसको कैसे प्रिजर्व करना है ताकि लॉन्ग टाइम तक आप यूज़ कर सकें। यहाँ देखिए ये गाजर का गाजर अभी पक चुकी है घी के साथ। हमने इसको पूरा फ्राई नहीं किया है, हमने इसको ज़रा सा कुक किया है गाजर के साथ। अभी हमने दूध पहले से उबाल के रखा हुआ था। हम वो जो दूध है उसमें से 150 ml दूध हम गाजर के हलवे में मिक्स करने वाले हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गाजर को तब तक पकाना है हमें दूध के साथ जब तक कि दूध पक के आधा ना हो जाए। थोड़ी थोड़ी देर में इसको मिक्स करते रहिएगा। अब हमें इसे मीडियम फ्लेम पे दूध आधा होने तक पकाना है। उसके बाद ही हम आगे ड्राई फ्रूट्स या शक्कर डाल पाएंगे। आप देख सकते हैं अभी ये दूध थोड़ा उड़ गया है और थोड़ा और कम हो गया है। थोड़ी देर और पका लेते हैं। साइड बाय साइड हम एक छोटे से पैन में घी गरम करते हैं। थोड़ा सा इलायची डालेंगे, ग्रीन इलायची, ग्रीन कार्डमम और उसके बाद लौंग डालेंगे, क्लो। क्लो आप एक भी ले सकते हैं या तो ना भी लेंगे तो भी चलेगा, बट इलायची ज़रूरी है। घी में अच्छा फ्लेवर आएगा और घी हम बाद में ये मिक्स करेंगे गाजर के साथ, तो गाजर में भी अच्छा फ्लेवर आएगा। लौंग को और इलायची को ज़्यादा देर तक नहीं तलना है, झट से गैस से उतार के और गाजर में मिक्स कर दीजिए। लौंग इलायची अच्छे से मिक्स हो गया है और देखिए यहाँ पे दूध भी आधा से आधा कम हो गया है। कटे हुए ड्राई फ्रूट मिक्स करें। कुछ गार्निशिंग के लिए ड्राई फ्रूट छोड़ सकते हैं। थोड़ी थोड़ी देर में ऐसे मिक्स करते रहिए। आप देखेंगे कि थोड़ी देर बाद घी थोड़ा अलग होने लग गया है गाजर से। देख सकते हैं कि किस तरह से गाजर से घी अलग होता जा रहा है। अभी आप चाहें तो इसमें mawa मिक्स कर सकते हैं। mawa फ्रेश और सॉफ्ट ही लीजिएगा। ये mawa डालना ऑप्शनल है, बिना उसके भी गाजर का हलवा टेस्टी बनता है, पर mawa डालने से गाजर का हलवा और रिच बनता है। आप मावे को पहले नीचे की तरफ, गाजर के अंदर की तरफ थोड़ी देर रख दीजिए। mawa थोड़ा सा पिघलने लगेगा, फिर आप उसको गाजर में अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। अब आप इसमें शुगर भी मिक्स कर सकते हैं। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार डालिए, बस ध्यान रखिए बहुत ज़्यादा मीठा मत कीजिएगा, नहीं तो गाजर का एक्चुअल टेस्ट कम आएगा। मीडियम स्वीटनेस के साथ गाजर का हलवा बेस्ट टेस्ट करता है। एक बार जब यह पक जाता है, यह कोनों से घी छोड़ने लगेगा। एक बात का आप ध्यान दीजिएगा, जब आप दूध पकाएं तो दूध को जलने ना दें, आप उसको लो या मीडियम आंच पे ही पकाएं। आपको थोड़ा टाइम लगेगा, ट्वेंटी मिनट्स अराउंड लगेगा, बट दूध का जलने का स्वाद गाजर में नहीं आना चाहिए। लो या मीडियम आंच पे ही पकाएं। अभी देखिए घी अलग होने लग गया है गाजर से। अब ये तैयार, ये गाजर का हलवा तैयार हो गया है।
अब आप इसको डायरेक्ट भी सर्व कर सकते हैं या फिर आप इसको किसी भी आपके पास जो भी शेप देने के लिए मोल्ड वगैरह है उसके बीच में इसको डालिए और प्लेट में सजा के इस तरह से सर्व कीजिए। ये कुकी की तरह हार्ड तो नहीं है, लेकिन ये किसी भी आकार में आप सर्व कर सकते हैं। आप इसको स्टोर कर सकते हैं फ्रिज के अंदर एयर टाइट कंटेनर में। बस जब भी मन का करे खाने का इसको वापस से गर्म कर लीजिए और सर्व कर लीजिए। है ना टेस्टी एंड लुक भी बहुत अच्छा आ रहा है इस गाजर के हलवे का। Thanks for watching. Subscribe and hit the bell icon for more videos.